Hello world, my name is Waseem and I am full stack web developer. यार कई बार क्या होता है ना, स्टूडेंट्स अपनी बैचलर्स या फिर मास्टर्स डिग्री के साथ जॉब करना शुरू कर देते हैं। सबके अपने अपने रीजंस होते हैं। हो सकता है कई स्टूडेंट्स फाइनेंशियल वीक होते हैं तो वो जॉब करना लग जाते हैं, या फिर कई स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो अपने स्किल सेट्स पर काम करते हैं, उनको पॉलिश करने लग जाते हैं, राइट। पर क्या आपने कभी ये सोचा है कि जब आपकी डिग्री कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद जब आप मार्केट में जॉब इंटरव्यूज़ के लिए जाते हैं कंपनीज में, या फिर आपकी कॉलेज के अंदर जो कैंपस प्लेसमेंट हो रहे हैं वहाँ पर जो आप इंटरव्यू देंगे तो वहाँ पर आपने जो जॉब की है ड्यूरिंग your degree, वो एक्सपीरियंस काउंट होगा या फिर नहीं, राइट। तो आज की इस वीडियो के अंदर डिटेल में इसी टॉपिक पर बात करेंगे। Okay, so without wasting more time let's get started. सबसे पहले हमें यह समझना जरूरी है कि जब आप डिग्री के साथ कोई जॉब कर रहे हैं तो वहाँ पर जो एक्सपीरियंस हम लोग गेन करेंगे वो एक्सपीरियंस किस कैटेगरी में आता है, राइट। अब यूजुअली जब हम दोनों काम साथ में करते हैं, डिग्री प्लस जॉब, तो जो वो एक्सपीरियंस गेन हुआ उसे हम स्किल्ड वर्क एक्सपीरियंस कहते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये कि आपने कोई ना कोई स्किल बिल्डअप की during your graduation with the help of any job, correct. अब जो स्किल आपने बिल्ड की है वो आपके लिए अभी काम नहीं आएगी, जब आपकी डिग्री कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद में काम आने वाली है, करेक्ट। अब आप ये सोच रहे होंगे कि यार गोल गोल घुमा रहा है वसीम तो, राइट, हमें डायरेक्ट बताना कि हमारे लिए वो एक्सपीरियंस बाद में काम आएगा या नहीं, या फिर वो एक्सपीरियंस आगे काउंट होगा या नहीं, right. Then to be honest with you, वो जो आपका एक्सपीरियंस है ना वो आपके लिए हेल्पफुल तो डेफिनेटली रहेगा, राइट, पर कंपनीज उसको कंसिडर नहीं करेगी, कंपनीज उसको काउंट नहीं करेगी, ओके। अब तुम लोगों के माइंड में एक क्वेश्चन और आ सकता है कि यार जो एक्सपीरियंस हमने गेन किया वो क्या बिल्कुल भी कंसिडर नहीं होगा या फिर थोड़ा बहुत तो काउंट किया ही जा सकता है। तो देखो वो डिपेंड करता है company to company. In case अगर तुम लोग एमएनसी में जा रहे हो, इंटरव्यू वगैरह दे रहे हो, बड़े लेवल की टेक कंपनीज हैं, तो वहां पर तो वो एक्सपीरियंस बिल्कुल भी काउंट नहीं होगा। पर हाँ, मिड लेवल कंपनीज में शायद हो सकता है, but again I am telling वो डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी। हो सकता है छोटी कंपनीज भी उस एक्सपीरियंस को काउंट ना करें, राइट। अब देखो सीधा सा इसके पीछे कोई बड़ा लॉजिक नहीं है, because तुम भी जानते हो कि दोनों चीज़ें साथ में मुमकिन है नहीं। डिग्री भी कर रहे हो, जॉब भी कर रहे हो, करेक्ट, और दोनों के दोनों फुल टाइम या फिर रेगुलर, राइट। तो एक टाइम में तो एक ही चीज़ हो सकती है ना। वो एक अलग बात है तुम लोग कॉलेज जा नहीं रहे, प्रॉपर क्लासेज नहीं ले रहे और इधर जॉब कर रहे हो, क्योंकि वो एंड ऑफ the day तुमने खुद मैनेज किया है। बट कंपनीज को तो उससे मतलब नहीं है ना। कंपनीज तो यही देखेंगे कि बंदा एक टाइम में तो एक ही चीज़ कर सकता है, करेक्ट। अगर उसने जॉब किया तो इसका मतलब उसने अपने एकेडमिक्स, अपने डिग्री वगैरह पे प्रॉपर ध्यान नहीं दिया, अच्छे से स्टडी नहीं किया, करेक्ट। और अगर स्टडी कर रहा है तो जॉब कैसे कर सकता है फुल टाइम पे, करेक्ट। तो इसमें I don't think कोई बड़ी बात है, कंपनीज का भी अपना लॉजिक है, अपनी पॉलिसीज होती हैं, ओके। अब अगर वो एक्सपीरियंस काउंट होगा ही नहीं तो क्या मुझे जॉब करना चाहिए विद my degree और नॉट? तो देखो इन my opinion अगर तुम लोगों के पास अपॉर्चुनिटी आती है तो डेफिनेटली करना चाहिए, अगर तुम लोग बैलेंस कर सकते हो तो डिग्री और जॉब के साथ, ओके, दोनों में बैलेंस बिठा सकते हो तो डेफिनेटली करना चाहिए, अदरवाइज कोई खास ज़रूरी है नहीं, डिग्री के बाद भी कर सकते हो, ओके। अगर करोगे तो फ्यूचर में तुम लोगों को ही बेनिफिट होंगे, ओके।
देखो कुछ एक बेनिफिट्स मैं बताता हूँ। नंबर 1 बेनिफिट is, अगर फॉर एग्जांपल तुम लोगों की जॉब किसी MNC में लग जाती है या फिर कोई और कंपनी में ही क्यों ना लगे, सभी कंपनीज में 4 से 6 महीने का ट्रेनिंग टेन्योर होता है, ठीक है। तुम जब जाओगे एज अ फ्रेशर तो तुमको 4 से 6 महीने ट्रेनिंग दी जाएगी, करेक्ट। तो वो जो टाइमिंग है ना वो तुम खुद के लेवल पे कम कर सकते हो, because तुम्हारे पास एक्सपीरियंस तो है ना पहले का। डजेंट मैटर कंपनीज काउंट नहीं करती, पर एक्सपीरियंस तो एक्सपीरियंस है, चीज़ें तो तुम जल्दी सीख पाओगे, करेक्ट। हो सकता है वो ट्रेनिंग पीरियड तुम्हारा 2 से 3 महीने के अंदर खत्म हो जाए, okay. Benefit number 2 is generally क्या होता है, देखो कंपनीज फ्रेशर्स को हायर करती हैं। For example 15,000 rupees per month में एक फ्रेशर को हायर किया, ठीक है, पर तुमको नॉलेज ज़्यादा है फ्रेशर से, एज कंपेरेटिव टू फ्रेशर तुमको नॉलेज ज़्यादा है because तुमने काम किया हुआ है ऑलरेडी किसी ना किसी कंपनी में। डजेंट मैटर वो एक्सपीरियंस काउंट नहीं कर रहे, पर नॉलेज तो नॉलेज है ना, नॉलेज तो है ही। अब यहाँ पर तुम कंपनी के साथ बात कर सकते हो कि मेरी salary as comparative to that guy थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए। देखो वो तुमको बात करनी पड़ेगी, थोड़ा नेगोशिएट करना पड़ेगा, तो सैलरी हो सकता है तुमको स्टार्ट में ही ज़्यादा मिले, okay. So that's it for this video. I hope इस वीडियो से थोड़ी बहुत तो वैल्यू ज़रूर मिली होगी। अब यार एक तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया मेरे भाई तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। अगर किसी भी टाइप की क्वेश्चन या फिर क्वेरी हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, वहाँ पर मैं रिप्लाई कर दूंगा, या फिर इंस्टाग्राम और लिंक्डइन तो है ही, वहाँ पर आ जाओ, वहाँ पर 1-to-1 chat करते हैं। तो चलो फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.